हम लाते हैं टॉक शोज और अनलिमिटेट इंटर्टेन्मेंट सिर्फ यूट्यूब पर अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्स्ट्राइब नहीं किया तो अभी सब्स्ट्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटस्ट वीडियो के बारे में अफटेट जाने सब्स्ट्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरिट वीडियो की तरफ खेद पाएं तो रहे यार में गुम हो जाएं वरना किस वास्ते बेकार में गुम हो जाएं आज तो आप सीधा प्रैक्टिस करके जिम से यहीं आ गए नहीं नहीं आज लग रहे है कैसर फुटबॉल खेलने आए हैं वैसे कैजूल सा जरा ममी डैडी बच्छा आज बड़ी इसकी किटल लगी है मगर नहीं वैसे बड़ा तजाद है एक तरफ लग रहा है कि जैसे किसी जिम से या किसी फुटबॉल उनने कहा खेल कर आए हैं और आपको देखें लगता है कि आप यहां से सीधा किसी की मेंदी पर जा रही हैं मेंदी पर जा रही है बस टोला ले था इंतजार है जी पर लोने एक मुजर्द आके कहना कि आज मैं खोशा मंगला वासे कोई मनत मंगला कि ने बाबाजी मिनु आन मेरेड कर देओ बापा क्यों कहना मनत मंग जननत ना मंग फलाते हैं अपने आज के महमानों को दोनों महमानों ने तालीम किसी और चीज़ के हासल की लेकिन इवेंचुली शो बिस का हिसा बने पहले साब जो हैं उनका तालुक एक बहुत ही जबरदस खांदान से है उनके दादा अनायसन भटी मरहूम और उसके बाद उनके वालिद वसीयों बास एक बहुत ही जबरदस एक्ट है और अब अपने खांदान का नाम रोशन वो खुद कर रहे हैं आप सब की तालियों में जनाब अली अबास और अली का साथ देने के लिए हमारी दूसरे महमान जिनों ने तालिम हासल की बिजनस अड्मिनिस्ट्रेशन की लेकिन अम्बिय करने के बाद फिर एक दिन एक्टिंग की दुनिया में आ गए हैं आप सब की तालियों में मौतरमानम तन्मीर आपने प्यारे से श्दादे के लिए एक्शेव कहना चाहता हम सर, कि खुशियां मस्कुराटें क्योंके आज मजाध रात में मेरे अली अबास और अब बात आगे हैं और जैसो कितने पास आगे हैं पास नहीं है दूरी है अभी लेकिन मैं तो आपके लिए दर्दीला शेहर आपको पते मेरा तो लड़की के लिए होता है कि जिते भी रखे कदम यार ने दिल और जगा चुम चुम जानता है अब आपकी समझ में यह उन्हें क्या का अपके मिटी खाता है अली क्या है आपके मैं बिल्कुल ठीक हूँ आप कैसे मैं बिल्कुल ठीक हूँ सर ये बताईए कि सबसे पहले तो ये कि आपने लौ पड़ा हुआ है और आपके बाद लौ प्रैक्टिस भी किया आपने ऐसी क्या कमी आपको लगी लौ के अंदर जो कि आप यहाँ पूरी करने के लिए उस वक्त आए नहीं मुझे बहुत पहले से ख्याल था कि मुझे आक्टर ही बनना है और वो बड़ा नैच्रल प्रोसेस है मुझे लगता है कि जब एक बच्चा क्यूंकि मैंने ज्यादा वक्त अपने दादा के साथ गुजारा और उसके बाद फिर अबबा के साथ उसाहरे गुजरी रहा था वक्त तो वो बच्च्पन से ही उनको देखना एक इंस्पिरेशन वो लोगी बन गए वे थे मेरी माशालों तो जब अबबा को मैंने पहली बार मुझे अच्छी तरह याद है इस बात का मैंने तथकरा किया और उन्जेव लगारी साहब उनके साथ गाड़ी में जा रहे थे आगे और मैं पीछे बेटा वाथ तो उन्होंने का कि बिटा तुम्हें बड़े होके फिर अबबा जैसा बनने है मैंने का जी बिलकुल बहुत छोटा था मैं तो मुझे बहुत शदीद डांट पढ़ गी इस बात क्यों वाले साथ से जी तो आप बड़े हो के एक्टर बनते हैं पोनी राके एक्टरस बन गए हैं तो इसने दो बैचलर्स किये हुए एक बिजनिस एड्मिनिस्ट्रेशन में किया और फिर एललबी किया तो वो अबबा की एक्चुली कोशिश थी कि मैं कहीं ना कहीं किसी और जग इस सीन हो रहा था उसमें हम कॉमेडी कर रहे थे बीच में यह कहीं ना कहीं लुकमा देता था कि यह कह दो यह कह दो यह तब से मुझे यकीन था यह एक्टर बनेगा यानि कि टांग अडानी के जाद बच्पन में भी थी इन में मुझे बताएं अली के मरूम अनायतसन भटी साहब एक बहुत बड़ा नाम पाक्सानी डिट्रेन्मेंट का उसके बाद वसीम अबाद साहब यह कितने बलाक एक्टर बिल्कुल इस सीज का भार कितना होता है याहुँई एक बुरी परफॉरमेंस एक बुरा सीन आपके अगेर्स चाह सकता है जो लोग तो आम फैम ये समझते हैं कि शायद अगर आपके फैमिली इस काम में है तो असानी होती है बिल्कुल भी नहीं बहुत ज्यादा मुश्किल होती है लेकिन अले बाई हमारी दौा है कि आप मेहनत करें अगर आपने चांद पर जाते हैं आपने इस बात कि अनमा भी बताई है कि उनको पता चला यह और क्यों बता चला है मुझे शॉक था कि मज़ देखती थी तीवी तो मुझे शॉक होता था कि मैं बी आटिंग गरू अच्छा बट यह कि मुझे जो वाखी में करना चाहती थी वह थी डिग्री लॉक ही जो ने जो वाले शॉप मान की नहीं थी उस जमाने में जब मैंने ग्राजुशन किया था तो उसकी बाद मैंने अपने फादर को बोला कि मैं लौ पढ़ना चाहती हूं तो उस वक्त कुछ हालात ऐसे थे कि वो उसमें बुरा वक्त चल रहा था कुछ साल पहले तो उनने खा यह देखो टीवी खोल के दिखाने का यह देखो यह तुमारा हाल होना है तो यह दंडे पढ़ने अच्छा तुम्हें कोई जड़त नहीं है लौ पढ़ने की तो पढ़ने दिया और फिर उनने मुझे कहा कि तुम जो हो वो मास्रस करो बिसनस पढ़ो तो उनके क पर लेकिन मेरा रुजान वही था अच्छा बात पूंदे लिखने का शौक था अच्छा नहीं को नहीं को नहीं करना करना और और आपने अंबिया करना था लाइक जिसमें में अपने मोशन के साथ कुछी कर सकते हूं तो आपने उसके बाद जॉब भी की और इट पो अने मिल्टा नैशनल जावे मुझे 15,000 उपे मिलते थे फिर उनको बता रही है उनको नहीं करना हमें किन्विंस करना है तो आपने उनको समझाना है वो होस्त है हाँ यगीर करें पीछे मेरे कोई कैमरे ने कैमरा उसके साइड भी लगा उधर कैमरे आप उसके देख के बताएगे इस प्रोग्रम ने बाहुवली आया ने तो आपने 15,000 की नौकरी भी की हाँ तो मुझे लगता था कि मैं इतना पढ़ने के बाद मुझे 15,000 की जौब मिल भी है अजीब सा फील होता था कि क्या है कि अधर वेख लो उधर वेख लो कोमेज नहीं हो का अधर वेख लो कि अधर वेख लोग्रम पाद में अधर वेख लोग्रम ने इस तरह परसीड किया था तो वो मैं उनकी खौबों को पूरा नहीं कर पाई तो शुरू शुरू बे आर्गिर्मेंट्स हुए फिर देर फाइन ना हो और एनन बोस ने बला क्यों कटे आए बोस ने कुछ से ने किया लोकरी आप हमारी करती है देखती अली की तरफ हो यार आपको कसम आपने अली की तरफ ली देखना इनका तो मुह बंद कराए ना यह मजाग कर रहा है आप इस बात को सीरिस लीजेगा आपको लगते हैं मैं सीरिस ले लें जो मुझे एक सबसे बहतरीन बात मुजाइद सहब के बारे में लगती कि मुझाइद स सूजब करते हैं इसके बाद इंटर्नल यह shortest ले ले लते हैं यह मजाख कर रहा है आप इस बात को सीरिसले लीजेगा कि या ला बरकत पादे कि अच्छा तो क्या हुआ आपके को दर्द में आप आप हजस के तो अनुमा क्या से इस उमरे नगली दांद ना लोगा हुआ हुआ अच्छा क्या हसने की आदत नहीं है आपको आम फहम जिंदगी में में इतना जादा मैं पहली दवासे हूं इतना जादा पहली दवासे हुआ इतना नीं घ्सनल अ कelyn लोग आपको पसंद आई हैं इसमें जो आपके साथ हेर्विंज कांव यह नेखने भाबन दिन लगा दी ना वहां देखने दे रहे हैं न यहां देखने दे ते लेहीं इदर देखें आप 24 गणटे देखें तो मेरी बेहने इसके अंदर जो आपके साथ लोग काम कर रहे हैं पलक पे चानद के चेहरे पे खाल हो तेरा बुज़िश्टा साल से अच्छा ये साल हो तेरा तेरे शबाब से हाई सरजरी भी शर्माए बगेर जुर्यों के ऐसा जमाल हो तेरा मजाक रात में देता है ये दूआ डी जे सुइस्स पैंकों में जो है वो माल हो तेरा हाँ त्वादियां गड़ियां मैं देखिए ने बार खड़ियां मैं उत्से के लोगता है कि आंदेयां मिरकल ओफ डूमिंज ने पंजा पंजा लैके जाना है हाँ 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 मैं पंजार झाल हो तेरा